रिस्पेक्टेड पेट पेरेंट्स, पेट से संबंधित किसी भी इश्यूज़ के लिए Dr Mishra के YouTube channel dog and vet से जुड़ सकते हैं और आप उनको जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन इस चैनल की आपको मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये थ्री मंथ्स का लेब्राडोर है, पपी है, जिसको जो है Canine Distemper हुआ था। देखिए काफ़ी ज़्यादा डल है, लिथार्जिक है, डिप्रेस है और काफ़ी हाई ग्रेड फीवर था। 105 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर का फीवर था, काफ़ी डल था। पहले दिन जब सीडी का अटैक हुआ, ओनर को नहीं पता था कि इसको Canine Distemper है। सो, इसकी कंडीशन पहले दिन की ऐसी थी। ये अब तक मेरे पास नहीं आया था। तो ये डे वन का जो है साइन है। सेकेंड डे में सीडी के अटैक में क्या हुआ कि इसको कोलिक पेन के साथ लो वॉइस में हॉलिंग करने लगा। ये सिग्निफिकेंट सिम्टम होता है Canine Distemper के पेशेंट का, जिनमें उनमें पेट में दर्द होने लगता है, गैस्ट्रिक सिम्टम्स होते हैं, डाइजेस्टिव सिम्टम्स आते हैं जिसमें दर्द होने लगता है। उसके बाद फिर जो है नेक्स्ट अटैक होता है च्युइंगम फिट्स का मूवमेंट होता है, जिसमें जो है पपी जो है वो चबाने लगते हैं अपने गम्स को और इस तरह से सेलिब्रेशन, फ्रॉथी सेलिब्रेशन आने लगता है। इसे टिपिकली जो है वो च्युइंगम फिट्स बोला जाता है, जो कि एक क्लासिकल साइन है Canine Distemper के पेशेंट्स का। तो ये जो है day three of canine distemper के अटैक में बहुत ही तेज़ी से ये फैल रहा था इस पपी में, आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर जो है इसके साथ साथ जो है आ, मसल और मोटर इन कोऑर्डिनेशन भी आप आसानी से देख सकते हैं कि ये चल नहीं पा रहा सही से, इसको बैलेंस करने में काफ़ी दिक्कत हो रही है और ये काफ़ा काफ़ी कॉमन कॉमनली विजिबल होता है Canine Distemper के पेशेंट में। और ये तो बहुत ही छोटा पपीज़ है, इसलिए बहुत तेज़ी से ही इसके सभी सिम्टम डिस्टेम्पर के इसको एक एक करके आते जा रहे हैं। सो यहाँ पे इसको रिस्पॉन्ड बुलाया जा रहा है, बट ये काफ़ी डिफ़िकल्टी महसूस कर रहा है। इसके साथ साथ जो है muscles in in coordination, motor in coordination के साथ साथ मसल में वीकनेस भी बहुत हो जाती है और सीवरिंग में होने लगती है, जैसे कि आप देख रहे हैं। अभी एक क्लासिकल साइन जो Canine Distemper के पेशेंट को होता है कोरिया, इसमें इनवॉलेंट्री मस्कुलर कंट्रैक्शन होता है, वो नहीं इसमें दिखा, रेस्ट सभी सिम्टम दिखे। उसके बाद एक और भी इंपॉर्टेंट साइन होता है हाइपर एस्थेसिया का, मतलब आप कुछ भी बुलाओगे तो सडनली इसकी बॉडी पूरी शेक करने लगेगी। ट्रीटमेंट यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, डे टू ऑफ थेरेपी चल रही है, जिसमें जो है इसका जो मसल इन कोऑर्डिनेशन है वो अभी उतना अच्छा नहीं है, बट ये है कि थोड़ा थोड़ा इम्प्रूव हो रहा है। But you will surprise to know that कि मेडिसिन के स्टार्ट होने के तीसरे दिन ही जो है काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसका motor and muscle in coordination better हो गया है, चलने लगा है, अच्छी तरह से पैर रख के चल रहा है, बैलेंसिंग भी अच्छी बना दिया है। ये डे थ्री ऑफ थेरेपी है, आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये प्रॉपरली चल रहा है, काफ़ी हद तक आपको इसको नॉर्मल दिख रहा है। तो ये डे थ्री ऑफ थेरेपी है जिसमें पपीज़ को काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलने लगा।
फाइनली जो है वो चौथे दिन मेडिकल मैनेजमेंट के बाद जो है वो काफ़ी अच्छा रिटर्न किया अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ को, अच्छी तरह से हाउलिंग भी करने लगा, नॉर्मल हाउलिंग थी और बैलेंसिंग भी प्रॉपर कर रहा है, प्लेफुल एक्टिविटीज़ इसकी नॉर्मल हो गई। ये चौथे दिन का वीडियो है जिसमें आप देख सकते हैं कि पपीज़ में लिटिल बिट अभी भी इनकोऑर्डिनेशन है, बट बहुत ही बेटर है पहले से। ये चौ-, चार दिन की क्लिप्स आपको मैं सेंड किया हूँ, आप देख सकते हैं। सो चार दिन में इसकी कंडीशन इतनी बेटर हो गई और उसके बाद फिर एक हफ्ते में पूरी तरह से जो भी पाँच दस परसेंट कसर थी वो भी ठीक हो गई कम्प्लीटली। Dr Mishra से बात करने के लिए आप Callme4 app application को डाउनलोड कर लीजिए, play स्टोर या ऐप स्टोर में Callme4 app search कीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद फिर आपको Callme4 app से उनकी आईडी को सर्च करना पड़ेगा Dr Mishra at C M four. उसके बाद उनकी अवेलेबिलिटी को चेक कीजिए, उसके बाद Callme4 wallet को रिचार्ज कीजिए, मनी ऐड कीजिए और मनी ऐड करने के बाद फिर आप जो है उनसे आसानी से बात कर सकते हैं जब भी वो अवेलेबल हों। Thank you.